मधुबन नगर पंचायत से निर्दल प्रत्याशी के रूप में चुनाव मैदान में रहे जयनाथ राजभर जी अ, आज अपने समाज के लोगों के बीच उपस्थित रहे हैं अ, उपस्थित हैं। अ, रिजल्ट तो आपके पक्ष में रहा नहीं, कहाँ से ये कमियां अ, थी जो आपके पक्ष में रिजल्ट नहीं आ पाया?
सबसे पहले आपके चैनल में स्वागत है। देखिए, रिजल्ट इसके लिए नहीं आया कि हमने तीन साल से छड़ी का प्रचार किया, ठीक, छड़ी का प्रचार किया और छड़ी सबके ध्यान में मतलब घुसा हुआ था और चार दिन में और पाँच दिन में जो जहाज़ का हमने सिंबल लाया तो उसको जो है कोई समझ नहीं पाया। अगर पहले से हमारा वो सिंबल रहता तो सबके जहन में भर जाता कि नहीं उनका सिंबल यही है, तो ज़्यादा आदमी कंफ्यूज कर कंफ्यूज हो के जो है छड़ी पे दे दिए वोट और जहाज़ को मतलब उन लोग को जानकारी नहीं हुआ, इसके लिए जो है हमारा वोट अपने समाज का नहीं गिरा, ठीक। और दूसरी बात ये है कि अगर छड़ी हमको मिल जाती तो हम मधुबन नगर पंचायत से हम जीत जाते, ठीक। तो ये जो है रीजन हम लोग का यही हुआ कि छड़ी छड़ी सब पहले से था और सब छड़ी पे गिर गया, तो गिर गया वो इसके लिए गिरा कि छड़ी पहले से आदमी चाहे मेहरारू हो मर्द बच्चे सबके ध्यान में वही था। अगर वो पहले से हमारा सिंबल अगर रहता जहाज़ तो जहाज़ पे ही हमारा वोट गिरता था, तो इसके वजह से वोट कम गिरा। और देखिए यहाँ जो भी प्रयास में रहा, जो भी उनके पक्ष में मतलब जो छड़ी के जो यहाँ लोकल जो ये है अपना क्या बोलते हैं कार्यकर्ता, लोकल कार्यकर्ता कौन है, जैसे गुड्डू हो गया और ये रमा ये जिला अध्यक्ष और ब्लॉक अध्यक्ष और बिछेलाल प्रदेश अध्यक्ष, ये लोग जो है पूरा दौड़ा किए, आके फिर दोबारा समझाए वो लोग, तो ठीक है समझाए वो तो ठीक है, लेकिन टिकट बेचने वाला वही लोग है। अगर टिकट नहीं बेचते तो वो जो है हमको टिकट मिल जाता, ठीक। और ये लोग इनका ये पूरे मऊ में एक भी सीट राजभर को नहीं दिया गया है, एक एक सीट था ये लड़ने वाली और जीतने वाली सीट था, तो ये जानबूझ के हमको ये हराया गया। क्यों हराया गया कि भाई हम समाज से समाज से थे, ये लोग समाज समाज का तो कुछ समझते नहीं है, ये दूसरे बिरादरी को ही जहाँ भी देखो ये दूसरे समाज को देते हैं, पैसा वाला को देते हैं, गरीब आदमी को नहीं देते हैं। क्यों नहीं देते हैं कि वो गरीब आदमी वो बढ़ जाएगा, आगे बढ़ेगा तो हम लोग का आवाज़ थोड़ा ये करेगा, बुलंद करेगा, तो इसके लिए उसको दबाया जाता है, वो दबाया जाता है वो आवाज़ को। ओम प्रकाश का यही देन है कि जहाँ जहाँ हमारा समाज उठने का कोशिश किया वहाँ उन्हें उन्होंने दबाने का कोशिश किया, यही उनकी नीति है। आज यहाँ जीतने वाली सीट को जानबूझ के तीन तीन बार मीटिंग करा के हमको जो है हराया गया यहाँ, नहीं तो हम यहाँ से चुनाव निकाल लेते। उस बार भी पहले भी जो टिकट बांटा हुआ था तो उस पर भी जो है एक आदमी को देकर दूसरे आदमी को बेचा गया टिकट। तो पैसे का यहाँ सबसे बड़ा अपने पार्टी में वो बोलते हैं कि हम समाज सेवक हूँ, समाज को जोड़ता हूँ, वो समाज सेवक नहीं है, वो समाज को इकट्ठा करके वो पैसा भजाते हैं, ठीक ना। उ, उसका पैसा भजाने का मतलब उनका रीजन है कि भाई सबको बिटोर लो एक बार और टिकट बेच दो, उससे पैसा ले लो, अपने लेके चले जाओ, चाहे कैंडिडेट हारे और चाहे जीते, उससे मतलब नहीं रहता है, उन लोग से पैसा से मतलब है। आज यहाँ पे अगर सीट निकल जाती, यहाँ पे अगर हमको टिकट मिलता तो हम सीट निकाल लेते, क्योंकि हम तीन साल से मेहनत किए थे, सबको अदर बिरादरी को भी जोड़े थे हम, हमारी खाली बिरादरी नहीं थी, अदर बिरादरी भी हमारा साथ दे रही थी। लेकिन जब जब अब जब सिंबल चेंज हुआ तो जब हम ये बात रखा कि भाई जहाज़ पे आप लोग वोट देना, तो वो लोग बोले तीन साल तो आप छड़ी छड़ी कर रहे थे, अब अब जो है तुम जहाज़ पे कैसे हम लोग वोट देंगे? जब आपका बिरादरी बिक गया, जब आपका नेता ही बिक गया तो आपको वोट कैसे मिलेगा? तो हमारा नेता ही जब अगुआ ही बिक जा, बिक जाएगा तो अन्य लोग क्या करेंगे भाई?
जयनाथ राजभर जी चुनाव हारने के बाद भी गाँव में उपस्थित हुए हैं। तमाम महिलाएँ हैं, ये तस्वीर दिखाइए, ये भीड़ लग गई है आपको सुनने के लिए, लेकिन आप आरोप भी बहुत बड़े बड़े लगा रहे हैं। ओम प्रकाश राजभर राजभर समाज के बड़े नेता माने जाते हैं, आप उन पे आरोप पे आरोप लगा रहे हैं, इसमें सच्चाई क्या है?
हम एकदम लगाएँगे ना जो सच्चाई। अब देखिए, सच्चाई तो पब्लिक को भी हमारे हमारा समाज जो है पूछ लीजिए, अगर अगर वो सही किए इंसाफ, अगर इंसाफ अगर किए होते तो टिकट हमके देते, हमको देते। वो तीन साल से हमने मेहनत किया था ना, पच्चीस लाख रुपया बर्बाद कर दिया था हमने, उनको सोचना चाहिए ना, बीच में किसी को टिकट दो, ये थोड़ी है कि तुम पैसा बेच दो, पहले तो देखो कैंडिडेट। अभी उनको कैसे मालूम है कि पैसा नहीं है, ये पैसा बिना पैसा बिना नहीं लड़ेंगे। हम लड़ा, आखिर लड़ा कि नहीं लड़ा? अगर टिकट नहीं तो फिर भी लड़ा ना, हम कमज़ोर तो नहीं पड़े ना कि कमज़ोर पड़ गए थे हम फील्ड में, फील्ड में कमज़ोर पड़े थे हैं? तो इसके लिए जो है वो जो दिए हैं ठीक किए, अपने अपने वो उनको परिणाम मिल गया ना। अभी जिसको दिए थे, अभी तो जी, जीत जाने वाली सीट दिए थे ना वो लोग कि जीत जाएंगे, तो पैसा वाला पार्टी को दिए थे तो जीता दिए ना यहाँ का सीट। वो ऑफिस में भी बोले थे कि अगली साल वाली, अगली साल जो गलती हुआ था वो गलती नहीं होना चाहिए, और वही गलती हुआ, और वही गलती हुआ कि सीट गई यहाँ से, नहीं तो अगर मिल जाता सीट हम जीत जाते, यहाँ से सीट निकाल देते हम।
अगर छड़ी चुनाव निशान रहा होता जयनाथ राजभर के पास तो आज चुनाव का नतीजा कुछ और होता।
एकदम होता ना, हम जीत जाते, डंका की चोट पर जीत जाते, क्योंकि हम तीन साल में जो है हमने अन्य बिरादरी को भी जोड़ा था, ऐसा नहीं कि हम खाली अपनी बिरादरी को जोड़ा था।
लेकिन कहीं ना कहीं राजभरों का इतना बड़ा वोट बैंक होने के बाद भी बिरादरी के लोगों ने साथ नहीं दिया और चुनाव का रिजल्ट बिल्कुल आपने जो जैसा सोचा था वैसा आया नहीं।
नहीं देखिए, पहली बात तो पैसा वो लोग ने पानी के जैसा बहाया तो कुछ तो पैसा पे गया, कुछ छड़ी छड़ी पहले से ही याद था, ठीक। छड़ी रीजन तो मेन वही है कि छड़ी तीन साल से हमने छड़ी छड़ी सबको पढ़ाया था, वही उनको याद था, तो जहाज़ कहाँ से याद आएगा? बीच में से जहाज़ आ गई तो कैसे याद आएगा भाई?
लेकिन लेकिन इस समाज के लोगों को कब तक समझ में आएगा, कब तक ये लोग पैसे पे वोट डाइवर्ट करते रहेंगे, अपने समाज के नेता को नहीं चुन पाएंगे, अपने जिस पार्टी का ये लोग नाम लेते हैं या उनके समाज का कोई बेटा उ, उनका भाई कोई चुनाव लड़ता है तो ये साथ नहीं देते हैं। ये कब तक सुधार होगा राजभर समाज के लोगों के अंदर?
भाई हमने तो जब से चला है तब से इन लोगों को समझाने का ही काम किया है। हमने तो ये भी बोला था कि भाई आप लोग एक काम करना, कुछ भी कोई देगा ले लो आप, लेकिन काम अपना करो। तो इन लोग को समझदारी आना चाहिए। ये भी जो है ये लोग गलती किए हैं तो गलती किए हैं, मान लीजिए कि अभी अभी किसको किसको समझाएंगे हम। अभी ज़्यादा करके आदमी प्रेशर भी दिया, पैसा दिया तो उस पर थोड़ा वो लोग डाइवर्ट हो गए, नहीं तो वोट मिलता था, ऐसा कुछ नहीं मिलता था।
समाज के अच्छे निर्माण के लिए अब ये चीज़ें बंद करना पड़ेगा। आप दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार लेकर बिक जाएंगे, फिर आप अपने पाँच साल के करियर को बेच दिया, तो ये चीज़ें आपको रोकनी पड़ेगी अगर आप एक बेहतर कल चाहते हैं।